महानगर के लोकोशेट चंद्रेनगर निवासी रेलवे लोकोपालेट योगेश कुमार प्रचापती के बेटे अमन प्रचापती की 16 सितंबर को लोकोशेट पर कंटेने डीपो के सामने कार UP21CV0741 ने टककर मार दी थी जिसमें अमन प्रचापती की जान चली गई थी मंगलवार को अमन प्रचापती के परिजनों ने डॉक्टर भीमराओ अमबेटकर पार्क से जलूस निकाला और कलेक्टरेट पर पहुँचकर जोड़दार परदर्शन किया ग्यापन देने के दुरान अमन प्रचापती की बहन और माने सीवी लाइन पुलिस से विश्वास उ पत्नेकर मुरादबाद दिव्यम चोधरी पुत्र सत्वेंद्र चोधरी निवासी अजाद लगर गली नमबर आठ मुरादबाद फरार हो गए थे इन्हें अभी तक नहीं पकड़ा गया है मंगलवार को इसी मामले में कारेवाही की मांग को लेकर अखिल भारती प्रजबत कुमकार, संके, बैनर, तले, समाज, कई संगठनों के लोग सिविलाइन थाने के पास इस्टेट डॉक्टर अंबेटकर पार्क पर एकत्रित हुए और यहां से हातों में पत्रिकाएं लिखे हुए सिविलाइन पुलिस के किलाफ नारेबाजी करते हुए कलेक्टरेट पहु व्यक्तियों पर भी दबाव बनाकर उनको पैरवी करने से रोका जा रहा है। पीडित परिवार आसुरक्षा में जी रहा है। मुखे आरोपी की जगा अन्य व्यक्ति को ड्राइवर बनाकर आरोपी बनाने की योजना चल रही है। तथा उक्त अभियोग के विबेचक इसलिए इस मामले की विबेचना किसी अन्य निस्पक्ष विबेचक से कराने, चेश आरोपियों को शीगर ग्रफतार करने तथा परिवार को सुरक्षा पैदान करने का आदेश देने की मांगी। कि अमन का बहस हुई उन लड़कों से और उसने माही को बताया था मेरी चोटी बैन इसका वर्दे था फिर उन्हों ने बोला कि मैं थोड़ी देर में पहुंच रहा हूं और फिर लड़कों ने ऐसा कर दिया थार गाड़ी थार गाड़ी अनमोलर उड़ा रहे हैं उसने बह कि पुलिस उनको भी पकड़ने में बारी बदद करें इतना मुश्किल तुम मुरी को नहीं लगता है कि पुलिस वालों के लिए होगा कि वो दो अभी तक ना पकड़े जाएं मांग कर रहे हैं आपको